Welcome to our channel fantasy fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं India versus Sri Lanka second T twenty I जो ये खेला जाएगा धर्मशाला में। क्या हो सकती है पॉसिबल playing11, कौन से चेंजेस होने वाले हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। तो जो लोग नए हैं वो हमारे साथ telegram channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा telegram channel है, fantasy fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़ी, जुड़ना है, क्योंकि सर्च करके जुड़ोगे तो फेक चैनल्स बहुत सारे हैं और कोई फे-, आ, fantasy fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। बात करते हैं वेन्यू की। सो धर्मशाला में मैच होने वाला है। यहाँ पर जो है पिच की बात करें सो हमेशा थोड़ा बहुत यहाँ पर फास्ट बॉलर्स के लिए कुछ ना कुछ रहता है और यहाँ पर कल के मैच में बारिश के भी चांसेस हैं, सो जिसके कारण फास्ट बॉलर्स को हेल्प मिलने के और चांसेस बढ़ जाते हैं। सो फास्ट बॉलर्स काफ़ी अच्छे, अ, इस मैच में रोल प्ले कर सकते हैं। बात करते हैं टोटल मैचेस की। सो यहाँ पर सात मैच हुए हैं, जिसमें से एक तो, अ, नो रिजल्ट हो गया था, बाकी के जो छह मैच थे उनमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने चार बार जीता था और दो बार जो है बैटिंग सेकंड, अ, टीम वाली ने जीता है, चेजिंग टीम ने। और एवरेज जो फर्स्ट इनिंग का स्कोर है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, एक सौ चालीस रन का एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है। सो अगर इंडिया बैटिंग करती है और सपोज पूरा मैच होता है तो हमें फिर भी एक सौ साठ सत्तर रन वाला स्कोर देखने को मिलना चाहिए। लेकिन अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करती है तो हो सकता है एक सौ तीस, एक सौ चालीस वाला हमें स्कोर देखने को मिल जाए। टीम न्यूज़ की बात करते हैं। सो यहाँ पर, अ, ऋतुराज गायकवाड़ जो है, जो फर्स्ट मैच से, अ, पहले जो है उनकी रिस्ट में इंजरी हो गई थी, जिस, जिसके चलते वो नहीं खेले थे और वो अब जो है स्क्वाड से ही बाहर हो चुके हैं और उनकी जगह जो रिप्लेसमेंट है वो भी आ गई है। सो मयंक अग्रवाल जो है उन्हें स्क्वाड में ऐड कर दिया गया है। सो, आ, खेलते हैं नहीं वो देखना होगा, लेकिन स्क्वाड में आ चुके हैं। बात करते हैं टीम इंडिया की। सो यहाँ पर ईशान किशन ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे रोहित शर्मा के साथ। श्रेयस अय्यर हैं, संजू सैमसन है, रविंद्र जडेजा, वेंकटेश अय्यर, आ, दीपक हुड्डा, हर्षल पटेल, आ, भुवनेश्वर कुमार, जसप्रीत बुमराह और युजवेंद्र चहल आपको खेलते हुए नजर आने चाहिए। बात करते हैं अ, श्रीलंका की टीम न्यूज़ की। सो यहाँ पर डिकवेला और यहाँ पर धनंजय डिसिल्वा जो है वो टीम ने, अ, ऐड कर लिए हैं अपनी स्क्वाड में। यहाँ पर कुसल मेंडिस और तीक्षणा जो है वो बाहर हो गए हैं और जहाँ तक है दोनों के दोनों जो है स्ट्रेट अवे, अ, playing11 में आने चाहिए क्योंकि एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं। तो यहाँ पर, अ, निसंका ओपन करते हुए नजर आने चाहिए डिकवेला के साथ, अदरवाइज टीम जो है कमिल मिशारा के साथ, अ, भी कंटिन्यू कर सकती है, लेकिन चांसेस जो हैं वो लग रहे हैं कि डिकवेला के साथ, अ, जा सकती है और हो सकता है डिकवेला चंद, अ, चांदीमल की जगह भी आ सकते हैं, प्लस वो फिर विकेट कीपिंग भी करते हुए नजर आ सकते हैं। फिर च-, अ, यहाँ पर असलंका है, धनंजय डिसिल्वा को आना चाहिए स्ट्रेट अवे टीम में। यहाँ पर चांदीमल है, अ, शानाका है, अ, करुणारत्ने है, चमीरा है, जय विक्रमा है, वेंडरसे है और यहाँ पर लहीरू कुमार आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करें तो यहाँ पर हेड टू हेड में इंडिया जो है वो क्लियर फेवरेट है और कोई लगता है कुछ साल तक तो फेवरेट ही रहेगी आगे। तो यहाँ पर पंद्रह सात का रिकॉर्ड है, पंद्रह मैचेस इंडिया ने जीते हैं और सात जीते हैं श्रीलंका ने। मोस्ट रन की बात करें तो रोहित शर्मा के सबसे ज़्यादा रन है जब ये लोग आपस में खेलते हैं, जो करंट स्क्वाड है तीन सौ तैंतीस। उसके बाद शानका के आते हैं एक सौ बावन। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो रोहित शर्मा ने एक सौ अट्ठारह रन की पारी खेली हुई है यहाँ पर लंका के अगेंस्ट। और मोस्ट विकेट की बात करें तो यहाँ पर चहल के हैं सोलह विकेट, चमीरा के चौदह, शानका के दस और बुमराह के आठ। बेस्ट बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर भुवी ने चार विकेट निकाले हुए अगेंस्ट the opponent. यहाँ पर चहल ने दो बार चार चार विकेट और शानका ने तीन बार। बात करें धर्मशाला की, तो जब इंडिया ने लास्ट टाइम यहाँ पर टी ट्वेंटी I match खेला था, वो खेला था साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट। उस मैच में रोहित शर्मा ने एक सौ छह रन की पारी खेली थी टी ट्वेंटी I में, सो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। बात करते हैं टीम की, सो यहाँ पर ईशान किशन ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे रोहित शर्मा के साथ। सो ईशान किशन, जैसा मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था, ईशान किशन इंपॉर्टेंट रहेंगे और वही हुआ, क्योंकि माइंडसेट की बात हो जाती है कि, आ, कि आ, उनको इतना मौका मिल रहा है और टीम से बैकिंग मिल रही है, विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, प्लस ओपन रेगुलर कराए जा रहे हैं, और फिर एक बैकिंग होने के बाद ना प्लेयर जो है वो परफॉर्म करने लग जाता है। सो वही चीज़ हुई और एक इस मैच में मुझे लगता है ठीक ठाक इंपॉर्टेंट पिक है, कैप्टन वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस रहेगी, क्योंकि ओपन करेंगे प्लस आपको विकेट कीपिंग जो है वो एक एडवांटेज है, क्योंकि श्रीलंका के विकेट्स गिरेंगे और वहां पर विकेट कीपर जो है अच्छे खासे पॉइंट्स उसमें भी निकाल सकता है। सो कैप्टन की जो है, कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस रहने वाली है स्मॉल लीग में, स्पेशली अगर पहले इंडिया बैटिंग करती है चेजिंग के टाइम पे, फिर भी आप इंडिया के बॉलर्स पे फोकस कर सकते हो, हो सकता है श्रीलंका उतने रन ही ना बनाए। ठीक है, बात करते हैं रोहित शर्मा की। सो रोहित शर्मा एक और कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस रहेगी, लेकिन ये चीज का ध्यान रखना है कि रोहित शर्मा देखो अच्छी फॉर्म में भी हैं, ठीक है, श्रीलंका के अगेंस्ट भी अच्छा कर आ, पिछले मैच में करके आए हैं, पिछले मैच में भी अच्छे टच में नजर आ रहे थे, लेकिन इस टाइम जो रोहित शर्मा का मेन फोकस है ना यार, वो टीम बनाने में है। और कई बार ना ऐसे उसमें आ, अपनी परफॉर्मेंस से ज़्यादा दूसरों की परफॉर्मेंस पे ज़्यादा ध्यान होता है। ये एक माइंडसेट रहता है कैप्टन का कि आ, मेरी आए ना आए, लेकिन मैं चाहूँगा कि मेरे जो साथ के जो नए बच्चे या खेल रहे हैं, ठीक है, वो परफॉर्म कर जाए। सो रोहित शर्मा का रोल इस टाइम कुछ इस तरीके का, और कई बार ऐसे में ना थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है, सो इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो Rohit Sharma captain vice captain की अच्छी चॉइस रहेगी स्मॉल लीग में। अगेन आप फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा बेटर रहेंगे, क्योंकि चेजिंग में हो सकता है श्रीलंका अगेन उतने रन ना करे, सो ये चीज़ देखने है, देख के चलनी है। श्रेयस अय्यर लास्ट मैच में बहुत अच्छा खेले थे, लोग इनको नहीं लेकर आए थे, हमने इनको भी लिया था और बहुत बढ़िया बैटिंग करके गए थे, और इस मैच में भी उम्मीद है इस मैच में भी कि अच्छा करेंगे अगर इनकी बैटिंग आती है तो, क्योंकि यहाँ पर रोहित शर्मा एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, कंपटीशन कुछ नजर आ नहीं रहा है श्रीलंका के अगेंस्ट। सो ये जो सीरीज है ना, ये सीरीज सारी की सारी एक्सपेरिमेंट के ऊपर है। तो हो सकता है कल के मैच में संजू सैमसन को जो है वो वन डाउन खिला लिया जाए, या इवन रविंद्र जडेजा को, जिनके बारे में उन्होंने कहा है, रोहित शर्मा ने बात बोली है कि रविंद्र जडेजा को वो आने वाले टाइम में बैटिंग से भी प्रमोशन दिया जाएगा शॉर्टर फॉर्मेट में भी, क्योंकि वो काफ़ी अच्छी बैटिंग वो करते हैं। सो रविंद्र जडेजा एक ग्रैंड लीग के लिए मस्ट हैव और कैप्टन वाली चॉइस बन जाएगी आपके लिए, ठीक है। सो यहाँ पर संजू सैमसन है, देखना होगा कल टॉस के टाइम पहले तो मैच कितने ओवर का होता है। अगर पूरा मैच होता है तो संजू सैमसन को हम ट्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर मैच छोटा होता है तो उस केस में जो है रिस्क बन जाएगा। प्लस ये देखना होगा कि बैटिंग कौन से डाउन करते हैं, तो वो जो है हमें थोड़ी सी जो क्लैरिटी है वो मिल जाएगी मैच जब पास आएगा। मैं आपको मैं टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। अगर सेकंड डाउन खेल रहे हैं तो रिस्की प्लेयर है, वन डाउन खेल रहे हैं तो ट्राई कर लेना है, अच्छी पिक उस केस में बन जाती है। रविंद्र जडेजा इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि बैटिंग से ही प्रमोशन मिल जाएगा और मिल सकता है, प्लस आपको ये ओवर भी पूरे करके दे सकते हैं। सो एक स्मॉल लीग में भी अगर आप एक डिफरेंशियल कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहते हो तो रविंद्र जडेजा काफी अच्छी ऑप्शन बन जाएंगे। वेंकटेश अय्यर लगातार अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, लास्ट मैच में भी इनसे बॉलिंग कराई गई, हुड्डा से बॉलिंग कराई गई, सो सबको चांस मिला, ठीक है। तो यहां पर अगर टीम इंडिया पहले बॉलिंग कर रही है तो ध्यान रखना इस चीज का, अगर बॉलिंग करती है, देखो एक्सपेरिमेंट कब होते हैं, जब एक तरफा जीत रहे हो, ठीक है। अब लास्ट मैच में इंडिया ने अच्छे खासे रन बना दिए, श्रीलंका आते ही आउट होने स्टार्ट हो गए थे उनके प्लेयर, तो उस केस में कोई रिस्क ही नहीं था, किसी को भी आप बॉल डलवा लेते, ठीक है। तो वेंकटेश अय्यर को वहां पर ओवर ज्यादा मिले, लेकिन अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करती है तो उस केस में हो सकता है कि जो मेन बॉलर्स हैं उनको ज्यादा बॉलिंग कराई जाए as compare to Venkatesh Iyer, ठीक है। तो यहां पर अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है तो वेंकटेश अय्यर को आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, क्योंकि बैटिंग से भी अच्छे एंड में आपको हिटिंग करके दे सकते हैं, और लास्ट मैच में बैटिंग का चांस नहीं मिला था तो हो सकता है इस वाले मैच में प्रमोशन दे दें रोहित शर्मा, प्लस आपको ओवर भी करके दे सकते हैं। काफी लोग ये लेकर आएंगे इनको और एक अच्छी पिक रहेगी अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है। दीपक हुड्डा की बात करें, ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा इनको क्योंकि बैटिंग डाउन नीचे है, प्लस ओवर इन्होंने जरूर करे थे तीन ओवर, तो इस मैच में भी एक से दो ओवर तो डेफिनेटली कराई देंगे रोहित शर्मा, तो लेकिन ग्रैंड लीग में ही सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग में उतना नहीं। बात करते हैं हर्षल पटेल की। मुझे लगता है हर्षल पटेल और यहाँ पर जसप्रीत बुमराह को ना इस मैच में ठीक ठाक ओवर मिलने चाहिए, क्योंकि लास्ट मैच में इनका यूज इतना नहीं हुआ था हर्षल पटेल का खास तौर से। सो इस मैच में हो सकता है कि आपको हर्षल पटेल और जसप्रीत बुमराह के ठीक ठाक ओवर आपको देखने को मिलने चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि लास्ट मैच में हर्षल पटेल को बहुत कम यूज किया गया था, तो इस वाले में इन्हें ज़्यादा चांस मिलना चाहिए। भुवनेश्वर कुमार की बात करें, भुवनेश्वर कुमार देखो स्टार्टिंग के दो ओवर तो डालेंगे, उसके बाद हो सकता है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो कराएंगे, अदरवाइज नहीं कराएंगे। लेकिन वो जो स्टार्टिंग के दो ओवर है ना वो क्रूशियल हो सकते हैं, क्योंकि एक तो लास्ट मैच में भी देखो अच्छा करके आ रहे हैं, प्लस यहाँ पर धर्मशाला में जो है विकेट जो है फास्ट बॉलर्स को थोड़ी मदद देता है और यहाँ पर क्योंकि बारिश का माहौल है जिसके चलते बॉल और स्विंग होएगी और इंडिया के पास बेस्ट स्विंग बॉलर कौन है? भुवनेश्वर कुमार। सो उस केस में भुवनेश्वर कुमार का जो है पॉइंट स्ट्रॉन्ग होता है, सो एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाएगी। जसप्रीत बुमराह जो है, अब देखा जाए तो स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस है, टीम में भी होने चाहिए, लेकिन डिपेंड करता है रोहित शर्मा के ऊपर वो कितने ओवर कराते हैं, क्योंकि लास्ट मैच में ज़्यादा कम बैक कर रहे थे, सो इतने ओवर ज़्यादा लोड नहीं दिया, लेकिन मुझे लगता है इस मैच में इनको ओवर मिलने चाहिए। सो आप चाहें तो ग्रैंड लीग में स्पेशली जसप्रीत बुमराह को कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। स्मॉल लीग में भी लेकर ज़रूर चलना, क्योंकि एक से दो ओवर में भी ये दो से तीन विकेट निकाल के आपको दे सकते हैं। चहल की बात करें, सो इवन चाहे तो चहल की जगह बिश्नोई को भी मौका मिल सकता है और चहल खेलते हैं, सो इस मैच में हो सकता है कि चहल के ओवर कट जाए, ये चीज़ का ध्यान रखना है, क्योंकि किसी के भी ओवर कट सकते हैं। मेन सब कुछ है वो रोहित शर्मा के ऊपर है, किसको कितने ओवर कराएं। इंडिया के यहाँ पर चारों बॉलर जो हैं वो इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन देखना होगा किसके ओवर कटते हैं। तो चहल के हो सकता है कि तीन ओवर तक लिमिट रह जाए, लेकिन एक अच्छी पिक रहेगी चहल, क्योंकि लगातार विकेट्स निकालते हैं स्पेशली लंका के अगेंस्ट। डेथ बॉलिंग की बात करें तो बुमराह है और हर्षल पटेल है। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो अपना टॉप थ्री काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, रोहित शर्मा, ईशान किशन, श्रेयस अय्यर, रविंद्र जडेजा, बुमराह और यहाँ पर हर्षल पटेल जो है इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। बात करते हैं यहाँ पर श्रीलंका की, सो यहाँ निसंका ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मैच में आते ही आउट हो गए थे, लेकिन एक अच्छा यंग टैलेंट है और एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है टीम के लिए, और आने वाले टाइम में आप देखोगे निसंका अच्छी अच्छी नॉक खेलनी चाहिए इनको। आ, बाकी देखते हैं। सो एक इंपॉर्टेंट पिक जरूर रहेगी, इवन दो लास्ट मैच में फ्लॉप हो गए थे। डिकवेला खेलते हैं सो ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे, वरना कामिल मिशारा। सो मिशारा को मैं इतना रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन डिकवेला अगर खेलते हैं प्लस अगर वो विकेट कीपिंग कर रहे हैं ना तो वो इंपॉर्टेंट बन जाएगी, क्योंकि ये प्लेयर अटैकिंग क्रिकेट खेलता है, कम बैक करेगा, तो एक आप चाहें तो बिल्कुल इन्हें अपनी टीम में ले सकते हैं, अच्छा डिफरेंशियल प्लेयर बन जाएगा। आप चाहें तो इन्हें निसंका के ऊपर भी प्रेफरेंस दे सकते हैं। चरित असलंका इंपॉर्टेंट प्लेयर है, खेलते बड़ा अच्छा है। लास्ट मैच में भी इनको कोई बहुत कम लोग लेके आए थे, हमारी टीम में ये भी थे, रन बना कर गए हैं। सो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, सो आपकी टीम में होने चाहिए, क्योंकि ये जो है ना खेलते बड़ा अच्छा है। इवन ऑस्ट्रेलिया में वहाँ रन ज़्यादा नहीं करे, लेकिन वहाँ पर ये विकेट थ्रो करके आ रहे थे, खेल वहाँ पर भी बहुत अच्छा रहे थे, शॉट्स बहुत अच्छे अच्छे वहाँ पर भी इन्होंने लगाए थे। यहाँ पर सेकंड डाउन जो है यहाँ पर लियागने आ सकते हैं या फिर डिसिल्वा। मेरे हिसाब से डिसिल्वा स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइस होनी चाहिए, क्योंकि आपको बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, और अगर डिसिल्वा खेलते हैं तो वो एक अच्छी पिक बन जाएगी, आप अपनी टीम में बिल्कुल उन्हें कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि मिडिल ऑर्डर में अच्छी बैटिंग कर लेते हैं, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, प्लस आपको स्टार्टिंग में भी बॉलिंग कराते हुए नजर आ सकते हैं। तो एक अच्छी चॉइस आपके लिए बन जाती है। दिनेश चांदीमल प्लेयर अच्छे हैं, लेकिन बड़ी इनिंग्स रिसेंट टाइम में नहीं खेल रहे हैं।
आते हैं, थोड़े एक दो शॉट्स लगाते हैं, लेकिन फिर आउट हो जाते हैं, लेकिन विकेट कीपिंग करते हैं। सो चाहते हो सो ट्राई कर सकते हो ओवर अगेन निसंका की जगह इनको प्रेफरेंस दे सकते हो। दसुन शानाका इंडिया के अगेंस्ट जो है इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं, क्योंकि बॉलिंग भी करेंगे, लास्ट मैच में एक विकेट भी निकाल के गए थे और एंड में आके ना हिटिंग करते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं ये, इस टीम के कैप्टन है भाई। सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और आप इन्हें चाहें तो बिल्कुल अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पर करुणा रत्ने आपको थोड़ी बहुत बॉलिंग और एंड में आपको हिटिंग करते हुए नजर आते हैं। सो अगर टीम पहले बॉलिंग कर रही है सो आप करुणा रत्ने को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि दो से तीन ओवर दे देते हैं और ये मोस्टली ना बैटिंग में एक दो छक्के तो लगा ही जाते हैं। सो आपको ना पॉइंट्स दे जाएंगे। सो अगर आप चाहते हैं तो ले सकते हैं। यहाँ पर चमीरा की बात करते हैं। सो चमीरा जो है वो इस टीम के मेन बॉलर हैं आपको, और अब रिसेंट टाइम्स में बैटिंग भी काफ़ी अच्छी करने लगे हैं। लास्ट मैच में भी अच्छी बैटिंग कर रहे थे, विकेट्स भले ही ना मिले हो लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट है आपकी टीम में होने चाहिए श्रीलंका की तरफ से, स्पेशली अगर श्रीलंका पहले बॉलिंग कर रही है। बात करते हैं जया विक्रमा की। विक्रमा ने लास्ट मैच में बॉलिंग ठीक करी थी लेकिन दो ही ओवर इनसे कराए गए थे, सो रिस्की पिक बन जाती है। अगर टीम चाहे तो इनकी जगह एक एक्स्ट्रा फास्ट बॉलर भी खिला सकती है। वेंडरसे की बात करें, वेंडरसे जो है बॉलर अगेन ये ठीक है और ये ना विकेट्स निकाल सकता है क्योंकि स्पिनर है और ये विकेट टेकिंग स्पिनर है। मार पिटाई इंडिया के अगेंस्ट इनकी काफ़ी होएगी लेकिन ये विकेट निकाल सकते हैं। सो अगर आप रिस्क लेना चाहते हो मिनी ग्रैंड लीग में स्पेशली अगर आप खेल रहे हैं तो आप वेंडरसे को अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। लहिरू कुमारा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं स्पेशली अगर पहले बॉलिंग आती है। सो अगर यहाँ पर श्रीलंका पहले बॉलिंग कर रही है तो चमीरा और कुमारा को आप अपनी टीम में ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं, दोनों को भी ले सकते हैं आ, क्योंकि कुमारा जो है अपने ओवर भी पूरे करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर धर्मशाला में इनको मदद मिल सकती है, सो विकेट निकाल सकते हैं। सो एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाएगी। डेथ बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर चमीरा है और कुमारा है। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो निसंका, असलंका, यहाँ पर डिसिल्वा, शानाका, करुणारत्ने और चमीरा जो हैं इस टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं। Small league captain vice captain की बात करें, अगर सेफ खेलना है तो यहाँ पर रोहित शर्मा, ईशान किशन जो मेजोरिटी लॉग ये कॉम्बिनेशन लाने वाले हैं। अगर डिफरेंशियल जाना चाहते हो तो बुमराह एक अच्छी ऑप्शन है, रविंद्र जडेजा हैं और यहाँ पर श्रेयस अय्यर हैं। बात करते हैं grand league captain vice captain की, सो रविंद्र जडेजा, बुमराह और यहाँ पर हर्षल पटेल, इनको आप captain vice captain try grand league में कर सकते हैं। चले चलते हैं dream11 team की तरफ। सो यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास ईशान किशन है, चांदीमल है, सैमसन है, डिकवेला है। सो चार ऑप्शन है। सो स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइस जो एक बन के आती है वो है ईशान किशन। अगर डिकवेला खेल रहे हैं प्लस विकेट कीपिंग कर रहे हैं तो आप उनको भी कंसीडर कर सकते हैं।
सैमसन का डाउन देखना होगा, अगर ये वन डाउन खेल सकते हैं, अगर चाहें तो रोहित शर्मा श्रेयस अय्यर की जगह इनको खिला सकते हैं और उस केस में ना यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। सो ये वाला जो मैच है इसमें टीम न्यूज़ के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा और वो टेलीग्राम पे आपको अपडेट मिल जाएगी। सो टेलीग्राम पर जरूर जुड़ जाना है, ठीक है। सो यहाँ पर अगर उस केस में सैमसन इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर अभी के लिए मैंने श्रेयस अय्यर को लिया है, वन डाउन खेलते हैं सो फिर तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। लास्ट मैच में बहुत अच्छी इनिंग खेली है और मजा आने वाला है इनको के के आर में देखने के लिए क्योंकि प्लेयर बहुत अच्छा है, ठीक है। यहाँ पर रोहित शर्मा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर असलंका इंपॉर्टेंट है, सो मैं तीनों के साथ जा रहा हूँ। अब यहाँ पर निसंका है, ठीक है, मिश्रा मिश्रा खेलते भी हैं सो इतना नहीं ध्यान देना है। गुनाथिलका अगर खेलते हैं सो ये एक अच्छे पिक बन सकते हैं क्योंकि अटैकिंग क्रिकेट खेलते हैं। यहाँ पर गायकवाड़ खेलेंगे नहीं, मयंक अग्रवाल अभी अभी स्क्वाड में ऐड हुए हैं सो मुझे नहीं लगता खेलेंगे, आ, खिला लें तो भाई प्लेयर बहुत अच्छा है, ठीक है। सो यहाँ पर अभी एक ऑप्शन आता है कि यहाँ पर निसंका है, सो अभी के लिए हमने यहाँ पर निसंका को लेकर चलते हैं। इनकी जगह हम चाहें तो एक एक्स्ट्रा बॉलर, ये एक ऑप्शनल चॉइस यहाँ पर बन रही है कि इनकी जगह बॉलर या ऑलराउंडर रख लेंगे। चलो अभी के लिए इनके ऊपर बाद में आते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में मैंने यहाँ पर रविंद्र जडेजा को लेकर चल जाऊंगा क्योंकि स्पेशली अब जब आ, बोल दिया है रोहित शर्मा ने तो हो सकता है कि इनको इसी मैच में बैटिंग से थोड़ा बहुत प्रमोशन मिल जाए तो इंपॉर्टेंट बन जाएंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इन्हें कर सकते हैं। वेंकटेश अय्यर, आ, अब इनका भी देखो डिपेंड करेगा, प्लेयर तो इंडिया की सारे ही अच्छे हैं, वो भी स्पेशली श्रीलंका के अगेंस्ट, लेकिन चांस किसको मिलता है। सो अगर वेंकटेश अय्यर यानी कि इंडिया की पहले बैटिंग आती है तो वेंकटेश अय्यर को ले सकते हैं। अगर इंडिया की पहले बॉलिंग आती है तो हो सकता है उतने ओवर इनको ना मिले, तो उस केस में मैं शायद इनको नहीं लूंगा, लेकिन बैटिंग फर्स्ट में मैं इनको कंसिडर करूंगा। अभी के लिए मैंने यहाँ पर सिर्फ जडेजा को रखा है। यहाँ पर मैंने शानाका को लेकर जा रहा हूँ क्योंकि कैप्टन है टीम के, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकते हैं, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं। करुणा रत्ने सिमिलर रोल जो है शानाका वाला प्ले करते हैं, थोड़ी बहुत बैटिंग एंड में हिट, यहाँ पर हिटिंग और थोड़ी बहुत बॉलिंग ऐसा करके आपको दे देंगे और अच्छे पॉइंट यूजुअली दे देते हैं। सो करुणा रत्ने के साथ भी जा सकते हो, इवन दोनों के साथ भी जा सकते हैं। यहाँ पर जयलिंगे हैं, अगर खेलते हैं इतना कुछ खास नहीं। यहाँ पर हुड्डा हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। डिसिल्वा खेल जाते हैं ना तो वो फिर इंपॉर्टेंट हो जाएंगे अगर डिसिल्वा खेलते हैं तो यहाँ पर मैं निसंका की जगह फिर मैं डिसिल्वा को कंसिडर करूंगा। सो यहाँ पर एक चॉइस ये बन जाती है। और बात करते हैं बॉलिंग से, सो यहाँ पर चमीरा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक तो इस टीम का मेन बॉलर है, प्लस एंड में आपको बैटिंग भी करके दे देता है, सो वो एक एक्स्ट्रा एडवांटेज इनके लिए बन जाता है। यहाँ पर मैं बुमराह और हर्षल पटेल, देखो दोनों का सिलेक्शन बहुत कम है, लेकिन मैं फिर भी दोनों के साथ जा रहा हूँ क्योंकि मुझे लगता है इस मैच में बॉलिंग इनको मिलनी चाहिए। अब देखो ना मिले वो तो रोहित शर्मा के ऊपर है, लेकिन पिछले मैच में इनको बॉलिंग इतनी नहीं मिली तो इस मैच में मुझे लगता है मिल जानी चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर अब हमारे पास दो प्लेयर की चॉइस बच रही है, एक तो हम श्रीलंका का लेंगे, ठीक है, उसके ऊपर बात कर लेते हैं। सो यहाँ पर कुमारा है, अगर श्रीलंका की पहले बॉलिंग आती है सो कुमारा को ले सकते हैं क्योंकि विकेट निकाल सकते हैं, एक आधा विकेट भी निकाल गए सो आपको 25 या 33 पॉइंट दे देंगे। यहाँ पर डिसिल्वा हैं जो आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करके दे सकते हैं, और यहाँ पर निसंका है जिनका पिछला मैच अच्छा नहीं गया, लेकिन ऑस्ट्रेलिया सीरीज के जो बेस्ट श्रीलंका बैट्समैन थे वो निसंका थे। सो तीनों में से अभी के लिए मैंने निसंका को रखा है। यहाँ पर डिसिल्वा खेल जाते हैं सो मैं शायद डिसिल्वा की ओर जाऊँगा, और कुमारा को हम रख सकते हैं अपनी चॉइस में अगर श्रीलंका की पहले बॉलिंग आती है। अब एक ऑप्शन बच रहा है, अब उसमें यहाँ पर चहल ले सकते हैं या फिर भुवी भाई ले सकते हैं। अब देखो चहल जो है वो इंपॉर्टेंट है, लेकिन हो सकता है कि इनकी जगह बिश्नोई खिला लिया जाए। अगर बिश्नोई खेलते हैं तो मुझे लगता है बिश्नोई को फिर ना चार ओवर पूरे बिश्नोई को मिल सकते हैं, यार बिश्नोई खेल गया, ठीक है। लेकिन चहल के ना मुझे ओवर शायद कट सकते हैं, तीन ओवर तो देखो करेंगे ही करेंगे, ठीक है। और भुवनेश्वर का ये है कि स्टार्टिंग में दो ओवर ये ज़रूर करेंगे, सो ये एक चॉइस है। आप चाहो तो यहाँ पर हर्षल पटेल की जगह भी दोनों ले सकते हो, ये भी एक ऑप्शन आपके पास रहता है। लेकिन मैंने अभी के लिए यहाँ पर भुवनेश्वर कुमार को रखा है, चहल को नहीं रखा है। ये काफ़ी कुछ डिपेंड करेगा टॉस के टाइम कि इनको लेना है या नहीं, क्योंकि बारिश का भी आ, है इस मैच में। सो देखते हैं कि वेदर कैसा रहता है उस टाइम। अगर मैच छोटा होता है तो बुवी को लेना सही रहेगा क्योंकि वो स्टार्टिंग में ओवर कर जाएंगे अपने, तो वो चीज़ एक फ़ायदेमंद हो सकता है। सो ये रहेगी अभी के लिए मेरी स्मॉल लीग की टीम। इसमें दो से तीन चेंजेस हो सकते हैं, सो टेलीग्राम पर जुड़ना ना भूलिएगा, ठीक है। यहाँ कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। अभी के लिए मैंने यहाँ पर ईशान किशन को कैप्टन रखा है और रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन। आप इसको रिवर्स भी कर सकते हो। और जो दो, दो डिफरेंशियल ऑप्शन है वो यहाँ पर बुमराह और यहाँ पर जड्डू की है, सो ये भी इनको भी कंसीडर कर सकते हो। और इवन श्रेयस अय्यर भी एक अच्छी ऑप्शन है, लेकिन मैंने यहाँ पर अभी के लिए ईशान किशन कैप्टन और वाइस कैप्टन जो है मैंने रोहित शर्मा को रखा है। ईशान किशन क्योंकि विकेट कीपिंग से भी अच्छे खासे पॉइंट लंका के अगेंस्ट दे सकते हैं। सो ये बनेगी मेरी स्मॉल लीग की टीम। ग्रैंड लीग की टीम की बात कर लेते हैं। सो उससे पहले Fan2Play ऐप की टीम दिखा देता हूँ। सो यहाँ पर Fan2Play ऐप में इस मैच में बहुत बढ़िया ग्रैंड लीग भी आई हुई है, पच्चीस से पच्चीस हज़ार रुपये और दस से दस हज़ार रुपये कमा सकते हो, प्लस फ्री एंट्री भी आई हुई है। सो डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, FORTUNE रेफर कोड है। यार ये वाली जो मिनी ग्रैंड लीग्स होती है ना, ये ज़रूर ट्राई कर लिया करो क्योंकि इनमें पाँच हज़ार लोग हैं। अगर आप मल्टीपल टीम्स लगाते हो सो विनिंग के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और पच्चीस हज़ार रुपये एक अच्छा अमाउंट है और ज़्यादा लोग नहीं हैं, सो कंपटीशन उतना नहीं रहेगा एज़ कंपेयर टू लाखों लोगों में फर्स्ट आना टफ होता है, लेकिन पाँच हज़ार लोगों में आप इजीली आ सकते हो अगर आप मल्टीपल टीम्स बनाते हो तो। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में है और यहाँ पर रेफर कोड जो है FORTUNE यूज़ कर लेना। टीम की बात करें सो सेम टीम रहने वाली है क्योंकि इस मैच में कोई क्रेडिट का इशू नहीं आएगा, सो यहाँ क्रेडिट का इशू नहीं आता है, तो सेम टीम रहने वाली है। सो डाउनलोड कर लो FORTUNE रेफर कोड के साथ। आ, बात करते हैं यहाँ पर अब बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो मैंने दो टीम्स क्रिएट करी हैं, एक टीम क्रिएट करी है आउट एंड आउट इंडिया, मतलब वैसे तो इंडिया ही ही फेवर में है सारी टीमें, लेकिन यहाँ पर पांचों बॉलर के साथ मैं गया हूँ और यहाँ पर ओपनर को ले लिया है रोहित शर्मा कैप्टन और ईशान किशन वाइस कैप्टन, क्योंकि रोहित शर्मा आ, खेलेंगे मार के ही, सो भाई उस केस में वो ईशान किशन से ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं, ये मैंने कंसीडर किया है। यहाँ पर डिसिल्वा लिया है, यहाँ पर शानाका, शानाका, निसंका और असलंका मैंने लेकर चला हूँ। सो ये मेरी ग्रैंड ग्रैंड लीग की टीम नंबर वन है। टीम टू की बात कर लेते हैं। इस टीम में मैंने क्या किया है, इस टीम में मैंने बुमराह को कैप्टन रखा है और यहाँ पर मैंने रविंद्र जडेजा को वाइस कैप्टन रखा है और यहाँ पर मैंने अय्यर को भी रखा है, संजू सैमसन, और यहाँ पर ईशान किशन को मैं यहाँ पर ड्रॉप करके चला हूँ रोहित शर्मा को। सो ये मेरी ग्रैंड लीग की टीम नंबर टू है। सो आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स बना सकते हैं। ये टीम अच्छी लग रही है तो आप इसके साथ भी खेल सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से कल के मैच में बेस्ट कैप्टन चॉइस कौन होने वाली है। और जुड़ जाए हमारे साथ fantasy fortune telegram channel पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ के साथ कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.